अगर आपको भी कुछ इस प्रकार से 3D social media image create करना है, आजा बॉस सिखा देंगे। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले गूगल को ओपन करके आपको सर्च करना है how to create 3D social media image by technical Sujit. कुछ इस प्रकार से लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो WEBSITE आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा प्रॉम्प्ट। यहाँ पर आपको दो प्रॉम्प्ट दे दिए हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। दोनों प्रॉम्प्ट में अंतर क्या है वो आपको बता देते हैं। फर्स्ट जो प्रॉम्प्ट है इसमें आपका फोटो बनेगा, मतलब लोगो पर ही लड़का बैठेगा, कुछ इस प्रकार से, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। सेकेंड प्रॉम्प्ट में कुछ इस प्रकार से बनेगा, आपका लोगो अलग रहेगा और लड़का चेयर लगा करके उस पर बैठेगा और अपना कंप्यूटर चलाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो आगे आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ से आप जिस प्रॉम्प्ट के साथ वीडियो फोटो एडिट करना चाहते हैं उस प्रॉम्प्ट को आप कॉपी कीजिएगा। तो चलिए हम फर्स्ट प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेते हैं। इस पर आप दबा करके रखिएगा। उसके बाद फर्स्ट प्रॉम्प्ट को कुछ इस प्रकार से सिलेक्ट कर लीजिएगा। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा कॉपी करने का आइकन, इस पर आप क्लिक करके कॉपी कर दीजिएगा। उसके बाद आप ऊपर चलिएगा, ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा फोटो क्रिएटर, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। अगर एड आएगा तो इसको आप कट कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले लॉगिन करना होगा। अगर आपको लॉगिन करने नहीं आता है, आई बटन में लिंक दे देंगे, उस वीडियो को देख करके आप लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद जिस प्रॉम्प्ट को अभी आप कॉपी किए उसको यहाँ पर पेस्ट कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको दो जगह पर खाली जगह देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान लगा करके देखिएगा कि दोनों जगह पर आपको क्या लिखना है। तो फर्स्ट जो खाली जगह है उसके पहले आपको देखने को मिल जाएगा सोशल मीडिया लोगो, उसके आगे स्पेस है, तो इस स्पेस को इरेज कर दीजिएगा। यहाँ पर जो भी आप लोगो लगाना चाहते हैं, मतलब कि जिस लोगो पर आप बनाना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, स्नैपचैट, जिसके साथ आप बनाना चाहते हैं उसका नाम लिख दीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ से फेसबुक लिख लेते हैं, आप इंस्टाग्राम जो भी लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे जो खाली जगह है यहाँ पर आप देख सकते होंगे, यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा यूजर नेम। तो ये जो खाली जगह है इस पर आप दबा करके रखिएगा तो वो सिलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप अपना यूजर नाम लिख लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर हम सुजीत लिख लेते हैं, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद क्रिएट वाला बटन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपका फोटो बना करके दे देगा। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो ये कुछ इस प्रकार से बना करके दे देगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीका से बनाया है, सब के सब बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन इसमें आप देख सकते होंगे कि मेरा जो नाम मेंशन है वो दो नंबर वाले में है, बाकी सब में मेरा नाम शायद नहीं है, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। अगर इनमें से आपको कोई सा भी फोटो अच्छा लगता है उस पर आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई सा भी फोटो अच्छा नहीं लगता है तो फिर से आप क्रिएट वाला बटन पे क्लिक करके फोटो जनरेट कर लीजिएगा। चार फोटो दे देगा, जो आपको अच्छा लगे उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपका जो दूसरा प्रॉम्प्ट दिए थे उसको भी आप कॉपी पेस्ट करके यहाँ से फोटो जनरेट कर सकते हैं। बस इसमें अंतर क्या रहेगा, ये जो लड़का जो लोगो पर बैठा है ना, उसमें वो लड़का चेयर लगा करके उस पर बैठेगा और कंप्यूटर चलाएगा, समझ गए होंगे। तो मुझे दो नंबर वाला फोटो काफी अच्छा लगा तो इस पर हम क्लिक करेंगे। सेव करने के लिए थ्री डॉट लाइन पे क्लिक कीजिएगा, डाउनलोड बटन पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद इसको आप कट कर दीजिएगा। अब आपको ओपन करना है वी एन ऐप को, तो चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद प्लस वाला आइकन पे क्लिक कीजिएगा, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ से आप फोटो पे क्लिक कीजिएगा, जो फोटो अभी आप डाउनलोड किए उसको आप ऐड कीजिएगा, नेक्स्ट वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा ओरिजिनल, क्लिक कीजिएगा, नौ बाई सोलह पे क्लिक कीजिएगा, फोटो पे क्लिक करके इसको कुछ इस प्रकार से छोटा कर दीजिएगा। अब इसके पीछे बैकग्राउंड ऐड करना है, ऐड करने के लिए नीचे से आगे की तरफ चलिएगा, आगे आपको देखने को मिल जाएगा बीजी, बीजी पे क्लिक कीजिएगा, इमेज पे क्लिक कर दीजिएगा तो इसी इमेज को ब्लर करके पीछे लगा देगा। अगर उसका ब्लर कम बेस करना चाहते हैं तो यहाँ से कम बेस करके आप देख लीजिएगा। तो हम कुछ इस प्रकार से इतना रख लेते हैं, उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। अगर इस फोटो में आप स्ट्रोक लगाना चाहते हैं, आउटलाइन लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से बॉर्डर पे क्लिक कीजिएगा, जिस कलर का आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं अपना कलर सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद जितना आप रखना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। उसके बाद डन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस फोटो का जो साइज है, ड्यूरेशन है, आप लगभग बारह से पंद्रह सेकेंड कर लीजिएगा। तो चलिए इसका जो साइज है हम पंद्रह सेकेंड कर लेते हैं। उसके बाद एरो पे क्लिक कीजिएगा, क्वालिटी देख लीजिएगा, एक्सपोर्ट पे क्लिक करके इसको आप गैलरी में सेव कर लीजिएगा। अब इसमें मुझे ऑटो वेलोसिटी इफेक्ट अप्लाई करना है। करने के लिए यहाँ से आप डन पे क्लिक कर दीजिएगा, बाहर चलिएगा। ऑटो वेलोसिटी जो इफेक्ट है वो आपको Capcut App में मिलेगा। तो सबसे पहले आपको वीपीएन को ओपन करके कनेक्टेड करना होगा। कनेक्टेड हो जाने के बाद इसको आप कट कीजिएगा, फिर से आप गूगल को ओपन कीजिएगा, प्लस वाला आइकन पे क्लिक करके न्यू टैब को ओपन कीजिएगा, सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके आपको सर्च करना है I C A L by technical Sujit, कुछ इस प्रकार से लिख करके आप सर्च कीजिएगा। एक नंबर पे जो WEBSITE आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यूज दिस टेम्पलेट, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट इन Capcut, इस पर आप क्लिक कर दीजिएगा।
तो यह टेम्पलेट Capcut App में ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद यूज टेम्पलेट पे क्लिक कीजिएगा। जो वीडियो अभी आप बना करके सेव किए उसको आप ऐड कर दीजिएगा। नीचे से प्रीव्यू वाला बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। थोड़ा सा लोडिंग लेगा। उसके बाद नीचे आपको देखने को मिल जाएगा processing applying smooth slow motion, तो यहाँ पर आपको वेट करना होगा। अप्लाई हो जाने के बाद सेव करने के लिए एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा। Save and share to TikTok, इस पर आप क्लिक करके इस वीडियो को गैलरी में सेव कर लीजिएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।